प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे एक बकरी ने इनसान के बच्चे को जन्म दिया। एक ऐसी कहानी जिसे सुनने के बाद आप सब की रूह तक लरत जाएगी। ये वाक्या निहायत ही सबक, अमोज और इबरतनाक वाक्या है। लहाजा हमारी आप से गुजारिश है कि हमारे इस वाक्या को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपको इस वाक्या से इबरत हासिल हो सके। वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे। एक दया का कहना था कि आज जो मंजर मेरे सामने था उसे देखकर मैं हैरान थी। शख्स उस बकरी को अपने गले से लगाए बैठा था और बकरी के आसपास लोगों का हुजूम था। मैं इस गाम की दाई थी और मैंने इस गाम की आधी से ज्यादा औरतों के यहां विलादत करवाई थी। सब लोगों का मुझ पर बहुत भरोसा था। लेकिन जब मौलवी हैरानी से मेरे पास आया तो मैं हैरान रह गई। कहने लगा, अम्मा, आज आपकी ज़रूरत पढ़ गई है। तुम्हारे घर में तो ऐसा मामला हो ही नहीं सकता, क्यूंकि तुम्हारी बीवी तो बांज है। उसने कहा, नहीं, नहीं, मुझे आपकी जरूरत तो है. लेकिन अपनी बीवी के लिए नहीं, मुझे आपकी जरूरत बानो के लिए है. मैंने कहा, बानो उसके यहाँ विलादत होने वाली है, आप जल्दी से आ जाएं. मैं चली गई क्योंकि यह काम इतना मुश्किल तो है नहीं था एक बकरी के हाँ विलादत होने वाली थी मौलवी उस्मान को अपनी बकरी से बहुत ज्यादा महबबत थी उसने उसका नाम बानो रखा था वह उस बकरी के पीछे पीछे पागल था उसका बहुत ज्यादा खयाल रखता था उस पर जान देता था सर्दियों में उसके कपड़े भी बनाया करता उसके लिए अलग से कमरा बना रखा था सारे गाम को पता था मौलवी उस्मान की जान उस बकरी में बसती है और कहता है जब से बकरी लेकर आया हूँ तब से मेरे हालात ही बदल गए हैं बकरी थी भी बड़ी खूबसूरत लंबी और सफेद रंग की इतनी उंची बकरी वैसे मैंने अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखी थी क्योंकि यह उसका खयाल ही रखता था इसलिए वह इतनी बड़ी थी मैं भी वहाँ पर चली गई और पास जाकर बैठ गई मुझे पता था कि मेरा ज्यादा काम नहीं है लेकिन थोड़ी देर के बाद मेरी आँखों ने ऐसा मंजर देखा कि कदमों तले से जमीन ही निकल गई मैंने उसे कहा यह क्या मामला है पता कर यह किसकी हरकत है इस पर वह खुद भी हैरान और परिशान रह गया उसको तो ना बात आए न जाए क्योंकि उसे भी यह सब कुछ देखने की उमीद नहीं थी लेकिन जब पता किया गया यह किसकी कारस्तानी है तो कदमों तले से जमीन ही निकल गई सर से आसमान भी मुड़ गया क्योंकि मौलवी उस्मान कभी भी खुद से नजरें नहीं मिला सकता था क्योंकि यह काम ही ऐसा था लोग कहते हैं कि माही जजबाती नहीं हो सकती कुछ मर्द भी ऐसे होते हैं जिनको ऑलाद का बहुत शौक होता है मौलवी उस्मान भी ऐसा ही था और मेरे ही इन हाथों में वह पैदा हुआ था उसकी माँ बड़ी अच्छी औरत थी अब इस दुनिया से वह जा चुकी थी उसके घर में उसकी एक बीवी रहती थी जो बस मुनासिब सी खातून थी ना किसी से ज्यादा बात करती थी और ना कहीं आना जाना रखती थी और उसकी वज़ा यह थी कि वह बांज थी बच्चे पैदा नहीं कर सकती थी अक्सर मेरे पास आती थी मुझसे कोई दवाई लेकर जाती क्योंकि मैं इस गाव की बूड़ी दाई थी मैंने उसे कहा था कि तेरे यहां उम्मीद नहीं होने वाली तू शहर जाकर एक दफ़ा अपना चेक अप करवा ले आज कल शहरी डॉक्टरोंने बड़े बड़े तरीके निकाले हैं अल्ला करे तेरे यहां भी उलाद हो जाए लिकिन वह कहती आपको पता तो है हम गरीब लोग हैं और मौलवी उस्मान कभी भी मुझे शहर लेकर नहीं जाएगा और इतने तो पैसे भी नहीं है हमारे पास बस यह मामला इसी तरह चल रहा है जब वो बदबख्त कहीं से एक बकरी का बच्चा ले आया ये एक छोटी सी बकरी थी उसको ऐसे उठा कर लाया था जैसे उसके यहां ऑलाद पैदा हो गई हो इसलिए उसका नाम बानो रख दिया और फिर पूरा दिन उस बकरी की देखभाल करता रहता और जैसे वहीं उसकी उलाद हो वक्त के साथ साथ बकरी भी बड़ी हो गई और अब दूध भी देती थी मैं बूढ़ी औरत थी मैंने उसे कहा था कि पाव भर दूध मेरे लिए रख दिया करो वो ऐसा ही करता था लेकिन आज उसकी हालत देखकर मेरा कलेजा भी मूह को आ रहा था बेचारा ऐसे बैठा था सरपकड़ कर कि जैसे सब कुछ उसकी अपनी बेटी या बीवी के साथ हुआ है जब सुभ सुभ मेरी आँख खुली तो दर्वाजे पर खड़ा दस्तक दे रहा था कहने लगा मेरी बकरी के हाँ विलादत होने वाली है मैंने कहा लेकिन तेरी बकरी तो अकेली है तो वो कहने लगा ये तो मुझे मालूम नहीं पता नहीं खाला लेकिन आप मेरे साथ चले मदद की जरूरत है पहले जब उसने दर्वाजा खट-खटाया तो मुझे लगा कि कोई और मामला है लेकिन फिर मैं जानती थी कि उसकी बीवी के हाँ तो उलाद हो नहीं सकती वो अपने शोहर को इतना पसंद भी नहीं करती थी कहती थी माबाप ने जबरदस्ती शादी करवाई है वो लड़की अच्छी थी लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसने आना जाना कम कर दिया क्योंकि यह गाव था यहाँ पर किसी औरत का बांज होना बहुत बड़ा गुनाह समझा जाता था मुझे अपने साथ लिए कमरे में दाखिल हुआ यह कमरा उसने बानों के लिए ही बना रखा था वह वहाँ पर बैठी कुछ बीमार सी लग रही थी मैंने कहा देखो यह मेरा काम नहीं लेकिन वह जो जानवर का डॉक्टर है न यह गाव छोड़ कर चला गया है इसी लिए चल मैं तेरी थोड़ी बहुत मदद कर देती हूँ मैं वहाँ जाकर बैठ गई जब थोड़ी देर के बाद मुझे अपने आसपास से किसी नौमलू बच्चे की रोने की आवाज आई मैं तो हैरान रह गई मैंने कहा यह आवाज कहां से आ रही है फिर मैंने सोचा कि यह मेरा वहम तो नहीं कि बच्चे की आवाज मेरे दिमाग में गूंज रही है इतनी औरतों के बच्चे पैदा करवाए थे इसलिए ऐसा लगता है यह सब अब मेरे साथ रोज ही होता है लेकिन जब मैंने एक तरफ देखा तो हैरान रह गई बानों की हालत अभी भी खराब थी लेकिन उसके पास एक नमलूक बच्चा पड़ा हुआ था जो रो रहा था मैंने बानों को चेक किया उसका पेट पहले से छोटा लग रहा था मेरा तो दिमाग घूम गया मैंने कहा यह क्या मामला है लेकिन वह बच्चा ऐसे ही घास पर पड़ा था मैंने जल्दी जल्दी से उठाया और अपनी चादर में लपेट लिया जब मैं वो बच्चा उठा कर बाहर निकली तो सामने मौलवी उस्मान की बीवी और गाम की औरत खड़ी थी शायद वो भी बकरी का दूध लेने ही आई थी लेकिन जब उसने यह मंजर देखा तो वो हैरान रह गई और उसने मुझसे पूछा ये किसका बच्चा है और ये बच्चा कहां से आ गया तू तो अंदर बानों के पास थी उसकी तबियत खराब थी मैंने कहा हाँ मौलवी उसमान की बीवी ने आगे बढ़कर बच्चा मेरे से ले लिया और कहा मैं इसका खयाल रखती हूँ वह बड़ी जल्दी जल्दी आगे बढ़ गई बच्चे को लेकर अंदर जा रही थी जब मौलवी उसमान ने यह मंजर देख लिया उसने कहा बानो कैसी है? मैंने कहा कि बानो तो ठीक है लेकिन और बहुत से मामलात खराब हैं इतने खराब है कि तु कभी ठीक कर भी नहीं सकता? उसने कहा, क्या मतलब? और मैंने उसे बताया कि तेरी बक्री के यहां विलादत हुई है, बच्चा पैदा हुआ है उसने कहा अच्छा कैसा है बच्चा? मैंने कहा इंसानी बच्चा पैदा हुआ है कम वक्त ये बात करने की देर थी कि वह हैरान रह गया उसने कहा क्या मतलब इंसानी बच्चा पैदा हुआ है? अम्मा मैं आपको नींद से जगा कर लाया हूँ इसका मतलब यह नहीं कि आपके मुह में जो बात आए वो करो अगर आपको नींद रही है तो आप दोबारा जाकर सो जाओ लेकिन यह कैसा मजाक कर रही हो उसने कहा मजाक जाकर देख तेरी बीवी अंदर क्या लेकर गई है वो फौरण अंदर भागा मैं भी उसके पीछे गई उसकी बीवी ने उस बच्चे को कपड़े में लपेट कर अपने पास लिटा दिया था और दूसरी औरत को कहा कि जाकर अपने घर से बच्चे का फीडर और दूध ले आए क्योंकि उस औरत के यहां भी अभी अभी बच्चा पैदा हुआ था वह दूध लेने आई थी और अब उस बच्चे को दूध पिलाया जा रहा था बच्चा बिलकुल ठीक ठाक था मेरी नजर बड़ी तेज थी मैं उनकी नजर में देखकर यह बता देती थी कि बच्चे को कोई मसला है या नहीं वो तो दूध पीकर सुकून से सो गया लेकिन अब उस घर के लोगों का सुकून बरबाद होने वाला था मौलवी सहब तो जमीन पर बैठ गया अपना सर पीटने लगा उसने कहा ये कौन सा जमाना आ गया है ये क्या हो गया मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा आप लोगों ने मेरे साथ कोई खेल तो नहीं खेला हमने कहा हमने तेरे साथ क्या खेल खेलना था तू बता ये सब क्या है तेरी बकरी थी तेरे आसपास रहती थी और तू इसका खयाल रखता था उसने कहा मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था मेरी बकरी के यहां विलादत होगी और जब विलादत होने वाली थी तो मुझे लगा कि कोई छोटा सा मेमना ही इस दुनिया में आएगा लेकिन ये बच्चा कहां से आ गया उसकी बीवी कुछ अजीब सी हरकतें कर रही थी बच्चे को बड़े प्यार से संभाल रही थी ना कुछ बोल रही थी और ना कुछ कह रही थी हम सब हैरान थे तो उसको भी हैरान होना चाहिए था ना लेकिन वह हैरान नहीं थी हम ये सोच रहे थे कि ये सब कैसे हो गया वह कुछ भी नहीं बोल रही थी कि जिन औरतों के बच्चे नहीं होते अमूमन उन्हें अपने बच्चे का बहुत शौक होता है लेकिन इस औरत से मैं जब भी पूछती थी वह यही कहती थी मुझे बच्चों का कोई शौक नहीं है अगर बच्चे नहीं है तो मुझे कोई मसला नहीं लेकिन अब इस बच्चे को ऐसे पकड़ कर बैठी थी कि जैसे खुद से दूर करेगी तो उसे सांस ही नहीं आएगी मैंने कहा कि शम्मा तू भी कुछ बोल ले खामोश क्यों बैठी है उसने कहा मैं क्या बोलूँ मेरे बोलने न बोलने से क्या हो जाएगा यही इस बकरी को उठा के लाए थे और पूरा दिन इसके आसपास रहते थे मुझे नहीं पता कि मैं किस पर शक करूँ मौलवी उस्मान ने पास बड़ा गिलास उठा कर जमीन पर दे मारा उसने कहा क्या तो तुम मुझ पर शक कर रही हो उसने कहा नहीं मैं आप पर शक नहीं कर रही लेकिन आप ही बता दें कि यह सब कैसे हो गया ये सब कुदरत के खिलाफ है अगर ऐसा हुआ है तो ये किसी की बहुत बड़ी सजा है मौलवी ने कहा इस बच्चे का क्या करें उससे पहले कि मैं कुछ बोलती शम्मा कहने लगी कि बच्चे को मेरे पास रहने दें अल्लाह ने हमें आुलाद नहीं दी बस यूं समझे कि हमारी उलाद मिल गई आपको कितनी दफ़ा समझाया है और कितने जगड़े किये हैं आप से लेकिन आपने कभी मेरी बात नहीं मानी अब ये उलाद हमारे दर्वाजे पर आ गई है हम इसको पा लेंगे मर्द के अंदर बहुत सबर होता है लेकिन जब उसका सबर जवाब दे जाता है ना तो वह खामोश ही हो जाता है मौलवी उस्मान के साथ भी यही सब हो रहा था वह खामोश हो गया और ओठक वहां से चला गया अब शम्मा रोने लगी उसने कहा देखे ना अम्मा मैंने इससे कितनी दफा कहा हम किसी का बच्चा लेकर पा लेती है हमारी शादी को दस साल हो गए है मैं तो लोगों के बच्चे ही जवान होते देख रही हूं मुझे डॉक्टर के पास लेकर नहीं जाते न ये मुझे शहर ले गए है उन्होंने कभी मुझे पर ध्यान ही नहीं दिया मुझे से ज्यादा तो उसको उस बकरी से मुहबबत थी मैंने सोचा था कि किसी का बच्चा लेकर पाल लेते हैं लेकिन आजकल ऐसे बच्चे मिलते नहीं है शम्मा बोली अम्मा ऐसी कोई बात नहीं है मेरी बहन नाजिया अल्लाह ने उस पर एकर्म किया एक साथ ही तीन बेटियां पैदा हुई थी फिर अल्लाह ने उसे एक साथ ही दो बेटे और दे दिये वह हमें अपना बच्चा देने को तयार थी उसके शोहर तो मेहनत मजदूरी करते थे पांच बच्चों को कैसे पालते और फिर मेरी बहन की उलाद थी और यह जो आपका मौलवी उस्मान है ना इसने कहा कि इसका बाप कमजात है और हमने ऐसा बच्चा नहीं लेना जिसके अंदर घटिया जात का खून हो देखिये ना इसने कितने बड़े-बड़े बोल बोले हैं शायद जिसके लिए अल्लाद ने इसको यह सब कुछ दिखाया इसने कभी मुझे संजीदा नहीं लिया और ना ही मेरा इलाज करवाया ना मेरे लिए दुआ की ना मुझे कहीं दम करवाने ले गया मैंने कहा किसी से उलाद ले लेते हैं तो इसने मुझे हजार बातें सुनाई मैंने कहा फिर शहर जाके किसी यतीम खाने से बच्चा ले लेते हैं तब भी इसने मुझे बुरा भला कहा बस इस बकरी को लेकर बैठ गया एक दिन तो मुझे कहता था ये बकरी ही मेरा सब कुछ है और मैं अगर इसका कोई काम ठीक से नहीं करती थी तो मेरे साथ लड़ाई जगडा करता था मुझे कहता था कि मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा अब देख ले क्या मामला हुआ अब इस बकरी की वजह से ये पूरे गाव में भी मशहूर हो गया लेकिन अच्छे अलफाज में मशहूर ना होगा मेरी ही बद्वा लगी है मैंने कहा शम्मा क्या हो गया है तेरी बद्वा ऐसी थी तो शम्मा जेरे लब कहने लगी मैंने जो मांगा था वो मुझे मिल गया मैंने कहा ये तू क्या बोल रही है उसने कहा मैं कह रही हूँ कि मुझे ये बच्चा मिल गया बस काफी है मैं जानना नहीं चाहती ये बच्चा कैसे इस दुनिया में आया और इसका बाप कौन है बस मैं इसको पालूंगी और अपने पास रखूंगी मैं अपने घर चली गई मौलवी उस्मान की मा मेरी बहुत अच्छी सहेली थी इसलिए वह मुझे खाला कहता था कभी अम्मा कहता था जब शाम हुई तो वह मेरे घर आ गया बड़ा परिशान था उसने कहा कि एक बुरी खबर है मैंने कहा क्या बुरी खबर है तो कहने लगा बानो इस दुनिया से चली गई अभी अभी उसे दफना कर आया हूँ मैंने कहा मुझे बड़ा अफसोस हुआ और वह फूट फूट कर रोने लगा उसने कहा मेरी बकरी भी इस दुनिया से चली गई और मेरे साथ यह अजीब मामला हो गया पूरे गाव में ये बात फैल जाएगी क्या बनेगा समझ नहीं आ रहा क्या करूँ यहां से भाग जाऊँ लेकिन अगर भागू तो क्या इस बच्चे को लेकर भागू मैंने कहा देख इसमें बच्चे का कोई कसूर नहीं तेरी बीवी के हाँ उलाद नहीं है वो इसको पाल लेगी उसका भी वक्त गुजर जाएगा और तुम लोगों की आधी जिंदगी तो गुजर गई है बच्चे नहीं हुए अब अल्लाह ने शायद इसी तरह बच्चा देना था तो मौलवी उसमान कहने लगा नहीं मैं ये सब कुछ कैसे छोड़ सकता हूँ मुझे पता लगाना है ये किसकी कारस्तानी है और किसने ये सब किया मेरी बकरी के साथ जिसने भी ये किया है उसके गुनाह की सजा हमारे गुनाहों की सजा नहीं है हमने कौन सा गुनाह किया था और तू तो पिछले दिनों तबलीक पगया हुआ था नाना याद है तुझे और परसों ही वापस आया है मौलवी साहब सोचने लगा उसने कहा हाँ, बात तो सच है मैं तबलीक पर गया था और परसों ही वापस आया हूँ मैंने कहा, मेरा भी तजुर्बा है ये बच्चा एक दिन का नहीं है कम से कम चार-पांच दिन का बच्चा है वह इस मोहले के लोगों से पूच गच कर रहा था लोगों से पूच रहा था कि मेरे घर में कोई दाखिल हुआ था या जिनके बकरे थे उनसे भी जाकर बात कर रहा था लोग उसको बदले में तरह तरह की बातें सुना रहे थे लेकिन उसने ठान ली थी कि वह पूच कर ही रहेगा कि आखिर मामला क्या है और इधर मैं अपनी तफी में मसरूफ थी लेकिन मेरा अंदाजा गलत निकला शम्मा को देख कर ऐसा लग ही नहीं रहा था कि उसने इतनी जल्दी कोई बच्चा पैदा किया था वह बिल्कुल ठीक ठाक फिर रही थी फिर ये बच्चा किसका था कहीं वाकई वह मामला तो नहीं था जिसे हम सिर्फ ये सोच के नजर अंदास कर रहे थे कि ऐसा हो ही नहीं सकता जबकि अगर कुदरत नाराज हो जाए तो फिर ऐसे ऐसे मामला दिखाती है कि इनसान की अकल दंग रह जाती है और ये कुदरत का गुसा जाहिर करने के तरीके होते है इनसान इन चीजों को नहीं समझता जब वह दूसरे इनसान को ये चीजों के बारे में बताता है तो वह यही कहता है कि यह सब कुछ जूट है कहानी है लेकिन होने को क्या नहीं हो सकता मुझे एक औरत के बारे में पता चला कि उसने कैसा बच्चा पैदा किया था उसको देखकर सब लोग चीखें मारते चिलाते हुए वहां से भाग गए क्योंकि वो बच्चा है ही इस किस्म का था और मेरी हिम्मत थी कि मैंने उस बच्चे को उठा कर उसकी मा की गोद में रखा था इसी तरह मा के हाथ भी काप रहे थे वो बुरी तरह से रो रही थी सब लोग कहते थे कि इसे सजा मिली है क्योंकि इसने अपनी चारपाई पर पड़ी हुई सास की खिदमत नहीं की बलकि उनको हमेशा बुरे अलफाज से पुकारती थी गुस्सा करती थी उनके काम नहीं करती थी और फिर उसकी सास इसी तरह चारपाई पर दम तोड़ गई वह बच्चा भी दुनिया में ज्यादा अर्सा नहीं रहा लेकिन उस औरत को बदला जरूर मिला इसके बाद वो बहुत नेक औरत बन गई थी अपने शोहर का ख्याल करती और गाम वालों का भी काम किया करती शम्मा बच्चे का बहुत अच्छे तरीके से ख्याल रख रही थी बच्चा बिलकुल ठीक था और सुकून से सो रहा था मैं वापस अपने घर आ गई जब मुझे एक औरत बुलाने के लिए आई उसने कहा कि अम्मा वो सलीमा की बेटी है ना उसकी तबियत खराब हो गई है जरा आप चले मैंने कहा हाँ, हाँ आती हूँ ऐसे तो मेरे पास पास बहुत से लोग आते थे और मैं लोगों की मदद करने के लिए साथ चली जाती थी शायद उस औरत के यहां बच्चा पैदा होने वाला था इसलिए मुझे बुलाया था लेकिन मुझे यह पता चल गया था कि किसकी बात हो रही है क्योंकि सलीमा को मैं अच्छी तरह जानती थी उसकी एक जवान और खूबसूरत बेटी थी जो पूरे गाव में अपनी खूबसूरती की वजह से मशहूर थी उसका नाम शायद लायबा था बहुत ही प्यारी लड़की थी जब मैं घर में दाखिल हुई तो लायबा की हालत बड़ी खराब लग रही थी वो बिस्तर पर पड़ी थी और उसे बहुत ही तेज बुखार हो रहा था मैंने पूछा कि क्या मामला है तो उसकी माने कहा यहे अपने मामू के घर गई थी चार दिन पहले वापस आई है और तब से इसने अपने आपको कमरे में बंद कर रखा है ना उसने कुछ खाया है और ना पिया है और इसकी हालत बड़ी अजीब हो रही है अब इसको इतना तेज बुखार हो गया है कि बुखार उतरने का नाम ही नहीं ले रहा मैंने लायबा की तरफ देखा तो मैं उसका चेहरा देखते ही समझ गई कि मामला कुछ और है मैंने सबसे कहा कि तुम लोग बाहर चले जाओ मुझे अकेले में इसको देखने दो कि क्या मामला है क्या वज़ा है जवान लड़की है क्या तुम सब के सामने मैं इससे ऐसी बातें पूछूंगी चलो निकलो यहां से मैं लाइबा के पास बैठ गई मैंने कहा जी क्या बात है बेटा जब मैंने उसे चेक करने की कोशिश की तो उसने मेरा हाथ पीछे कर दिया उसने कहा नहीं अम्मा बस तू मुझे बचा ले बाहर जाकर सबको कह दे कि सब कुछ ठीक है मैंने कहा कहां क्यों क्या हुआ तो वो कहने लगी ये देख मेरा हाल जब मैंने उसको देखा तो मैं समझ गई कि क्या मामला है मैंने कहा तेरी आुलाद कहा है उसने कहा वो तो मैंने शम्मा को दे दी मैंने कहा शम्मा तेरी क्या लगती है तो कहने लगी वो मेरी बच्पन की सहेली है मै पीछे कारखाना बन रहा है ना उधर का अफसर था, वो बहुत खूबसूरत आदमी था, उसे तो यहां से गए हुए दस महीने होने वाले हैं, और मैं ही उसके इश्क में पागल हो गई थी, और ये बात मैंने सिर्फ शम्मा को ही बताई थी, शम्मा को ये पता था कि मेरे यह अउलाद होने वाली है, जब मेरे यहां अउलाद होने वाली थी, और कुछ महीने उपर हुए, तो मैं बहाना करके अपने मामू के घर चली गई, आपको तो पता है ना, मेरे मामू की आँखों में बिनाई नहीं है, उनकी एक बेटी है, और उसे ये सब कुछ छुपाना आ ये सब कुछ कैसे हुआ, बानों के साथ हमने कुछ नहीं किया, उसकी तबियत खराब खुद ही हुई थी, शायद उसने कुछ उल्टा सीधा खाया हो, लेकिन हमने उसकी तबियत का फायदा उठाया और इस बच्चे को वहां पर रख दिया, आप कुछ पल के लिए सो गई अम्मा बोली, ये मेरे साथ पहले भी होता है, कि मैं हुक्का पीती हूँ, तो मुझे अचानक नींद आ जाती है, लेकिन उस दिन मुझे पता ही नहीं चला, कि मैं किस टाइम सोई और किस टाइम उठी, वो हाथ जोडने लगी, उसने कहा, मैंने अपनी सहेली की मदद की है, और उसने मेरी मदद की है, बस आप बाहर जाकर कह दो, मुझे बुखार है, और कोई दवाई वगेरे दे दो, क्योंकि मेरे साथ जो बुरा होना था, वो तो हो ही चुका, मैं तो इस बच्चे को नहीं पाल सकती, पर शम्मा तो इसको अच्छे तरीके से पाल सकती है, ये ब क्यों रोएगा बच्चा, अपनी खाला की गोद में जो है, ये जुमला पूरा करना था, उसने, क्योंकि उसके लिए लायबा उसकी बहन से बढ़कर थी, मैंने कहा, अब जो होना था सो हो गया, मैं खामोश सिर्फ इसलिए हूँ, कि इस मासूम जान को एक मा मिल रही है, औ इसके बाद वर ठीक हो जाएगी, और उससे ज्यादा सवाल नहीं करियेगा, इधर मैंने मौलवी उस्मान को भी समझाया, कि बच्चा जैसे भी इस दुनिया में आया, अब यह तेरी औलाद है, तू ही इसका ख्याल रखना, शायद अल्ला ने तुझे इम्तिहान के लिए और तू भी इसी में हो जा, तो सब ठीक हो जाएगा, उसको भी मैंने समझाया, और शम्मा से भी मैंने कोई जिक्र नहीं किया, लेकिन यह बात वाकई बहुत अजीब थी, कि इस बच्चे के आने के बाद मौलवी साहब के हालात बहुत बहतर हो गए, और उसके घर में दौ शायद उसकी किसमत अच्छी थी, लेकिन उसने वाकई बहुत बड़ा कदम उठाया था, अल्लाह पाक उसको हिदायत दे, प्यारे दोस्तों, आज का वाकई आपको कैसा लगा, उम्मीद करती हूँ कि आज का वाकई आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, मजीद ऐसे ही वाकईात सुनने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके हमारी फैमली का हिस्सा जरूर बनिये, शुक्रिया